हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel board math solution पे। दोस्तों आज हम लेकर आए आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्थ का मैथ का क्वेश्चन जो कि डिफरेंशिएशन का है। देखिए क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि if x के पावर m into y के power n equal to x plus y के whole power m plus n, then prove that d y by d x equal y बटा x prove करना है। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। 2025 एग्जाम जो बिहार बोर्ड में होने वाला है उसमें से आपको क्वेश्चन जो पूछा जाएगा, जो 5 नंबर में जो डिफरेंशिएशन क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इस टाइप से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा बाबू, ठीक है। कभी कभी क्या करना है कि ये देखिए ये क्वेश्चन डायरेक्ट आपको पूछ सकता है, ये क्योंकि क्वेश्चन ये पूछा गया है बिहार बोर्ड में, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, रिपीट किया गया है, ठीक है। तो ये बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट VVI है, ये 5 नंबर में आपको डायरेक्ट देकर जाएगा, ठीक है बबुआ। तो क्या करना है, इसको अच्छे से इसको क्या करना है, देखकर और समझ लेना है, ठीक है। और क्या करना है, इसको कॉपी में आप लोग लिख लीजिएगा लोग, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन में दिया गया है कि if x के पावर m into Y के power n equal to x plus y के y के होल पावर क्या है m plus n, then prove that d y by d x equal y बटा एक्स दिया गया है, ठीक है। हम लोग को प्रूव क्या करना है, y बटा एक्स प्रूव करना है। देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये, बहुत आसान तरीके से हम क्या करेंगे, इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। वो सबसे पहले क्या करना है, सोल्यूशन लिख दीजिए, ठीक है। और उसके बाद देखिए क्या दिया गया हम लोग को कि x के पावर m into y के पावर n equal to दिया गया है x plus y के होल पावर क्या m plus n दिया गया है, ठीक है। हम लोग क्या प्रूफ करना है, d y by d x equal y बटा एक्स प्रूफ करना है, ठीक है। जब भी इस टाइप से आपको दिखा जाए, इस तरह इंटू में दिया रहे, ठीक है, दो वेरिएबल इंटू में दिया रहेगा, तो क्या करना है, हम लोग taking log on the both side, दोनों तरफ क्या करना है, लॉग लगा देना है। क्या करना वो लॉग लगा देना, लिखेंगे taking log on the both side, taking log on both side, on both sides, ठीक है। दोनों तरफ क्या लॉग लगाने पर तो क्या हो जाएगा वो यहाँ पे कि लॉग x के पावर m into y के पावर n equal to क्या हो जाएगा, लॉग x plus y के whole power m plus n हो जाएगा। कोई दिक्कत? चलिए कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान दीजिए वो थोड़ा सा यहाँ पे क्या है कि लॉग इंटू में है तो क्या प्लस में हो जाता है। जैसे देखिए एक फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए कि दिया होगा, फॉर्मूला में दिया रहता है कि लॉग m into n। देखिए जब भी क्या लॉग m into n रहता है तो क्या इसको लिखते हैं कि लॉग m plus log क्या होगा, लॉग n हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लॉग n हो जाएगा। तो उसी प्रकार से यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ क्या लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि लॉग x के पावर m plus फिर क्या लॉग y के पावर n equal to ये क्या हो जाएगा, जिस तरह भी सेम है उस तरह उसको लिख दीजिए, ठीक है। तो लॉग x के पावर y के होल पावर क्या है, m plus N है, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत। अब ध्यान दीजिए वो क्या log x के पावर m दिया गया है, तो इसका भी एक फॉर्मूला होता है, याद रखिएगा आप लोग। इसका क्या होता है कि log जब भी m के पावर n रहेगा तो क्या हो जाएगा, पहले क्या आएगा पावर आ जाएगा, ठीक है। तो पहले लिखा जाएगा n और क्या हो जाएगा log m हो जाएगा, क्या हो जाएगा log m हो जाएगा, ठीक है। तो उसी प्रकार से यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं, देखिएगा बुआ यहाँ पे पावर में क्या है बुआ m है, तो पहले क्या आ जाएगा m आ जाएगा log x हो जाएगा। तो इसको लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं कि m log x हो जाएगा, ठीक है। फिर प्लस क्या यहाँ पे हो जाएगा n पहले आ जाएगा, फिर क्या log y हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा बुआ देखिए यहाँ पे भी देखिए ये भी पावर पे है x क्या m plus n है, तो पहले क्या आ जाएगा कि m plus N आ जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा log log x plus y आ जाएगा। कोई दिक्कत, चलिए कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान दीजिए वो यहाँ पे आप क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएशन कर देना है। Differentiation both side with respect to x, किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, x के रिस्पेक्ट में करेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा वो लिखेंगे differentiation, differentiation both side, both sides with respect to x, with respect to x, with respect to x, ठीक है। x के रिस्पेक्ट में इसका डेरिवेटिव करेंगे, ठीक है बुआ। अब ध्यान दीजिए वो यहाँ पे क्या है, देखिए m क्या है कांस्टेंट है, ये क्या है कांस्टेंट को बाहर करेंगे किसका डिफरेंस करेंगे log x का। तो ध्यान दीजिए यहाँ क्या करेंगे m को हम लोग क्या करेंगे बाहर करेंगे, तो किसका डेरिवेटिव करेंगे log x का करेंगे, तो log x अब बटा क्या हो जाएगा dx हो जाएगा, कोई दिक्कत। फिर उसी प्रकार n constant है तो n को हम लोग क्या करेंगे बाहर करेंगे, किसका डेरिवेटिव करेंगे log y का, तो log y into d y फिर into d y by d x. अच्छा यहाँ d y by d x क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि देखिए y का डेरिवेटिव x में क्या होता है d y by d x होता है, ठीक है, इसलिए वो y का भी डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या होगा d y by d x हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी प्रकार आगे देखा क्या करेंगे, इक्वल में क्या करेंगे m plus N को कांस्टेंट रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ log x, ये क्या है कि पूरा क्या log x का काम कर रहा है, x plus Y किसका x का काम कर रहा है, log x पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि d log x plus y, फिर यहाँ पे किसका डेरिवेटिव करेंगे कि d x plus y का लिखेंगे। फिर देखिए यहाँ ब्रैकेट दे दीजिए, यहाँ पे हम लोग डिफरेंशिएशन इसका कर दे रहे हैं, ठीक है, नहीं तो एक स्टेप और बढ़ना पड़ेगा, कोई दिक्कत। चलिए x का डेरिवेटिव क्या होता है बुआ वन होता है, चाहे हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि d x by d x हो जाएगा, फिर प्लस क्या होगा d y by d x हो जाएगा, कोई दिक्कत, चलिए कोई दिक्कत, लेकिन यहाँ ब्रैकेट आपको देना होगा, ठीक है बुआ। चलिए ध्यान दीजिए यहाँ पे थोड़ा सा, अब ध्यान दीजिए बुआ कि log x का डेरिवेटिव आपको पता है कि वन बाई एक्स होता है, याद रखिएगा आप लोग, इसको भी फॉर्मूला ही है, समझे, इसको भी आप लोग लिखाया गया होगा फॉर्मूला में कि d by D x जब भी रहता है और क्या log x रहता है तो इसका डेरिवेटिव क्या रहता है वन बाई एक्स होता है, ठीक है। तो इसको देखिए यहाँ पे दिया गया है, तो हम इसको हम लिख सकते हैं कि m into log x का डेरिवेटिव क्या होगा वन बाई एक्स हो जाएगा, फिर प्लस n का तो n हो जाएगा, log y का क्या हो जाएगा into one by y into में क्या हो जाएगा d y by d x हो जाएगा। क्या हो जाएगा, d y by d x होगा। ठीक, फिर इक्वल देखिए m plus N तो सही रहेगा, m plus N तो सही रहेगा, फिर इंटू लॉग एक्स, इसको क्या पढ़ेंगे, पूरा लॉग एक्स पढ़ेंगे, तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, वन बाई क्या हो जाएगा, एक्स प्लस क्या वाई हो जाएगा। फिर इंटू में देखिए d x by d x का क्या वन हो जाएगा, फिर plus d y by d x का तो d y by d x ही हो जाएगा। कोई दिक्कत, चलिए कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब देखिए m में वन में गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा बुआ, m आ जाएगा, क्या आ जाएगा, m आ जाएगा। तो क्या लिखेंगे बुआ, m बटे x, फिर प्लस इसमें n में वन में गुना करेंगे तो क्या n बटे y आ जाएगा, फिर इंटू में क्या d y by d x हो जाएगा। कोई दिक्कत बुआ, चलिए कोई दिक्कत, इक्वल में अब देखिए फिर यहाँ पे गुना करेंगे m plus one में गुना करेंगे तो वन में गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा कि m plus N और बटे में क्या हो जाएगा x plus Y हो जाएगा। फिर ध्यान दीजिए वो ये क्या करना है, इसमें क्या गुना कर देना है, इसमें गुना करेंगे, एक में गुना करेंगे तो इतना ही आ जाएगा। देखिए m plus one में गुना करेंगे तो इतना आ जाएगा, बटा में x plus Y आ जाएगा, ठीक है। फिर ये दोनों में हम लोग क्या है, दोनों में गुना करना है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा m plus N बटा x plus Y में वन से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा m plus N बटा x plus Y कर सकते हैं, ठीक है। फिर क्या है यहाँ प्लस होगा, फिर इसमें हम गुना करेंगे किसमें, d y by d x में, तो क्या आ जाएगा बुआ कि m plus N बटे में क्या हो जाएगा x plus Y और इंटू में क्या हो जाएगा d y by d x हो जाएगा। क्या हो जाएगा d y by d x होगा, ठीक है। D y by d x में हम लोग क्या डेरिवेटिव इसमें क्या गुना किए हैं लोग, ठीक है। चलिए अब ध्यान दीजिए बुआ, अब क्या करना है कि d y by d x एक और कर लेना। देखिए यहाँ पे भी d y by d x है, यहाँ भी d y by d x, जो d y by d x एक साथ कर लेंगे, जो d y by d x नहीं एक साथ कर लेंगे। देखिए इसको क्या एक साथ कर लेंगे यहाँ पे, तो इसको यहाँ लिख सकते हैं हम लोग कि n बटे y और d y by d x. अब देखिए ये क्या है, प्लस में इधर आकर माइनस में हो जाएगा, तो माइनस क्या लिख सकते हैं बुआ, माइनस की m plus N और बटम क्या x plus Y हो जाएगा, फिर इंटू में क्या d y by d x हो जाएगा। कोई दिक्कत, चलिए इक्वल में अब देखिए m plus N तो लिख देंगे कि m plus N ये वाला m plus, फिर बटा में x plus Y. अब फिर देखिए ये क्या है m बटा x, इधर आकर क्या ये प्लस में इधर आकर क्या हो जाएगा वो माइनस में हो जाएगा, तो माइनस का लिख सकते हैं कि m अब बटा क्या हो जाएगा x हो जाएगा। कोई दिक्कत, चलिए कोई दिक्कत। अब ध्यान दीजिए वो इसमें कॉमन क्या दिख रहा है आपको, यहाँ भी d y by d x है, यहाँ भी d y by d x है। D y by d x को क्या करेंगे हम लोग कॉमन ले लेंगे, तो ध्यान दीजिए इसको कॉमन लेंगे, यहाँ डी वाई बटे डी एक्स कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा n बटे वाई फिर माइनस एम प्लस एन बटा एक्स प्लस वाई, ये d y by d x है, ये कैंसिल हो गया, तो क्या बचेगा m plus N बटा एक्स प्लस वाई, ठीक है।
चलिए इक्वल, अब ध्यान दीजिए वो यहाँ पे ध्यान दीजिए, सेम इस तरह एक, एक लाइन लिख दीजिए इसी तरह से, m plus N बटा एक्स प्लस वाई फिर माइनस एम बटे एक्स हो गया, ठीक है। चलिए अब कोई दिक्कत, चलिए यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब क्या करना है, इसका बटा का घटाव कर दीजिए, इसका भी बटा का घटाव कर दीजिए, ठीक है बुआ। चलिए यहाँ ध्यान दीजिए, थोड़ा सा थोड़ा हल्का ध्यान दीजिए, D Y by D X का D Y by D X होगा। फिर देखिए इसका एलसीएम लेंगे हम लोग, इसका एलसीएम लेंगे y into x plus y का एलसीएम क्या आएगा बुआ, तो क्या आ जाएगा y into x plus y आएगा, कोई दिक्कत। अब देखिए ये y से y cancel हो जाएगा तो क्या बचेगा, n बचेगा ना। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर n बचेगा तो लिखिए इंटू एन होएगा और x plus क्या, x plus Y हो जाएगा, कोई दिक्कत। फिर देखिए यहाँ पे x plus Y से x plus y cancel तो क्या बचेगा, y बचेगा, तो किसमें y गुना होगा, इसमें होगा, तो यहाँ लिखेंगे माइनस क्या होगा, y into m plus n हो जाएगा, कोई दिक्कत होगा यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। चल इक्वल में इसका भी हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे तो x into क्या, x plus Y आ जाएगा, आएगा कि नहीं, चलिए आएगा। अब देखिए ये इससे इससे कैंसिल हो गया था एक्स बचा, तो x x into m plus n हो गया, फिर क्या माइनस, अब देखिए ये x x cancel हो गया था, क्या बचा x plus Y, तो क्या हो जाएगा m into x plus y हो जाएगा, कोई दिक्कत होगा, चलिए कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब ध्यान दीजिए क्या करना है कि इसमें गुना कर दीजिए, क्या n में इस सबसे गुना करना है, फिर y में इस दोनों में गुना करना है हम लोग को, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, अच्छा देखिए यहाँ पर ये कट रहा है x plus Y, यहाँ भी x plus Y cancel कर दीजिए, ये इक्वल में कैंसिल हो जाएगा, कोई दिक्कत, चलिए कोई दिक्कत नहीं। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे कि डी वाई बटे डी एक्स इंटू में दिया गया है, देखिए n में गुना करेंगे x में तो क्या एन एक्स हो जाएगा, एन एक्स, फिर क्या प्लस एन में वाई से क्या एन वाई हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ माइनस वाई में करेंगे क्या हो जाएगा बुआ, तो माइनस एम वाई, फिर क्या होगा, फिर माइनस में एन से करेंगे तो क्या होगा, माइनस क्या हो जाएगा एन वाई हो जाएगा, कोई दिक्कत, चलिए कोई दिक्कत नहीं। फिर बटा में क्या बचा हम लोग के पास, वाई बचा है, सिर्फ क्या बचा है, वाई बचा है, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए इक्वल में यहाँ पे फिर क्या करेंगे, गुना करेंगे, एक्स में एम से एम से गुना करेंगे तो क्या एम एक्स, फिर प्लस क्या एन एक्स आ जाएगा। फिर क्या हो गया, इसमें गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा बुआ, एम में एक्स, एम में एक्स गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस एम एक्स, फिर क्या माइनस माइनस क्या माइनस इंटू प्लस तो क्या आ जाएगा माइनस होएगा, तो माइनस क्या हो जाएगा एम वाई हो जाएगा, कोई दिक्कत एम वाई। फिर बटा में क्या बचा है यहाँ पे, बटा हम लोग को एक्स बचा है, क्या बचा है एक्स बचा है, तो एक्स लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ भी कुछ कटने वाला दिख रहा है, देखिए यहाँ एन वाई प्लस में एन वाई माइनस में, ये भी कैंसिल हो गया। यहाँ देखेंगे बुआ क्या कट रहा है कि एम एक्स, यहाँ एम एक्स प्लस में, यहाँ एम एक्स माइनस में, तो कैंसिल हो गया, कोई दिक्कत। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे, तो हम लोग क्या बचा यहाँ पे, सिर्फ डी वाई बटे डी एक्स बचा, इक्वल में क्या बचा, यहाँ देखिए क्या है कि N x minus M y बचा, फिर बटा में क्या है वाई, इक्वल में क्या है ध्यान दीजिएगा, इक्वल में क्या बचा हम लोग के पास एन एक्स, एन एक्स, फिर क्या है N x minus M y, M y बटा में क्या बचा बुआ, एक्स बचा, ठीक है, एक्स बचा। अब ध्यान दीजिए, थोड़ा सा हल्का ध्यान देना बुआ यहाँ पे थोड़ा सा। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा, अब क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग कटने वाला दिख रहा है, देखिए तक कटने वाला कोई दिख रहा है, तो ध्यान दीजिए बुआ, ये क्या है एन एक्स, ये है प्लस में, ई भी प्लस में, इक्वल में आएगा, ई भी कट जाएगा, ई भी कैंसिल इससे हो जाएगा, ई भी इससे कैंसिल हो जाएगा क्योंकि प्लस में आएगा। तो क्या बचा हम लोगों के पास, दोनों कैंसिल हो गया, तो क्या बचा हम लोगों के पास, देखिएगा डी वाई बटे डी एक्स वन बटा वाई बचा, इधर इक्वल में क्या बचा बुआ, वन बाई एक्स बचा हम लोग, क्योंकि ये दोनों कट गया, कैंसिल हो गया, इक्वल में था। चलिए अब ध्यान दीजिए बुआ यहाँ पे थोड़ा सा, अब क्या करना है, तीछा तीछी गुना कर दीजिए, तीछा तीछी गुना कर देंगे तो एक्स में क्या वन में गुना करेंगे तो क्या एक्स आ जाएगा, वन में वाई से गुना तो वाई आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा बुआ कि d y by d x into में क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, इक्वल में क्या वाई आ जाएगा। कोई दिक्कत, चलिए कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत होगा, चलिए कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान दीजिए वो क्या है, ये क्या है इंटू में इधर भागा में हो जाएगा, तो डी वाई बटे क्या हो जाएगा, डी वाई बटे d x is equal to में क्या हो जाएगा, वाई बटे क्या एक्स आ जाएगा। तो हम लोग क्या प्रूफ करना था, वाई बटा एक्स ही हम लोग क्या करना बुआ, प्रूफ करना था। क्या करना था बुआ, हम लोग को यही प्रूफ करना। देखिए तो क्वेश्चन में क्या क्या कह रहा था हम लोग को प्रूफ करने के लिए। चलिए क्वेश्चन में हम लोग को यही बोला था बुआ कि हम लोग क्या करना प्रूफ कि वाई बटा एक्स प्रूफ करना था। देखिए ये क्वेश्चन बहुत मस्त क्वेश्चन था, ये पांच नंबर में आपको क्वेश्चन पूछने वाला है, पूछ सकता भी है, तो इसको क्या करना आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। और क्या कर रहे हैं कि आपको वीडियो में क्वेश्चन जो समझ में आया होगा तो उसमें क्या करना है, आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करना है और क्या करना है, लाइक करना है, ठीक है वो। चलिए धन्यवाद।